Π्रकरण बीजु, रूँ अने रुहानियत उत्तम ए हशे क्या आपने आजनी मजलिसमा रूँ अने रुहानियत वेशे कई मुडभूत अने खास प्रकार निवातो करिये कारण के रूँ अने रुहानियत दीने इस्लाम मां सवती मोटो अने अति महतवनों विशय छे ए माटे के ते पोतानी मार्फत अर्थात इंसाननी पोतानी ओडख थकीज मार्फते खुदावंदी मडे छे के जे गनान तथा कार्यनों सफड परिणाम तथा दिननों सवथी छेवतनों हेतू छे एक मां सगडू जारे खरेकर ए बाबत छे के रब्बल इज़त खुदावं ताला नी ओडख इनी मार्फत नों अमुल्य भंडार तेनी अमाप अनन्त अने अमर दावलत मान्वेनी पोतानी मार्फत ना छुपाएला छे अने ए असल मां रूहनी मार्फत ने दिलनी द्रस्ती थी जोवानू अने संपूर्ण पणे ओडखवानू नाम छे तो पची रूह अने रूहानियत नी तरफ वधारी थी वधारे ध्यान केम न देवा मावे जारे के आ महान काम एक एवो विशार अने एक मा सगड़ी बाबत समावनार विशय छे के जे मा दीन ना सगड़ा विशयो पोतेज मर्यादित थैने समाई जाई छे केम के खुदात आलानी मार्फत मां सगड़ी वस्तुव समाई ली छे अत्वा एम केवू जो ये के खुदानी मार्फत एवो विशय छे के जे सगड़ा विशयो उपर छवायलो अने सादो स्पष्ट छे तेथीज मारू कहवू छे के रूह अने रूहानियत ना विशय तरफ द्यान देवा नी सखत जरूरत छे हजरत मौलाना अमीरुल मौमेनीन अली अलहिस्सिलाम नू फरमान छे के जेने पोताना रूह नी मार्फत मेढवी ली थी तेने खातरी पुरुवक पोताना परवर्दिगारनी मार्फत मेढवी ली थी वड़ी फर्माविऊं कि तमारा माती जे शक्स पोताना रूह ने सवती वधु ओड़खे छे तेज पोताना परवर्दिगार ने सवती वधु ओड़खे छे परन्तु मार्फत रुहानियत नी गणी बधी स्थीतियो थी आगड़ पसार थै ने असल थी वासल थै जवा पची संपूर्ण थाई छे माटे खुदानी ओड़खनू आ अतिशे उच मर्तवो कोई ने पोताना व्यक्तिगद प्रत्नो थी प्राप्त नती थै शक्तो ज्यां सुधी के आ नाजुक अने मुश्केल रस्ताओ पर काबू राखनार बरहक खुदा तालानी दस्तगीरी, मदद अने मार्ग दर्शन अने हिदायत न मड़े केम के मार्फत मुमिन नी मजभी जिन्दगी नू सौथी मोटू पराक्रम छे जे खुदा अने रसूल तता इमाम जमान अलाहिस सलाम नी पवित्र हिदायत थकीज पूर्ण थैशके छे सिरात मुस्तकीम अने मार्फत जे रिते आ एक सर्व मानिय अने अखंड सत्य छे के इसलाम नू बिजू नाम सिरात मुस्तकीम छे अने आ सिरात मुस्तकीम नी कल्पना मा मार्फत नू स्थान सौथी छेवट मा आवे छे जेम के शरियत, तरीकत, हकीकत अने मार्फत तेज रिते मानविनी पूतानी ओडख जेमा के खुदानी ओडखनो बंडार चुपाएलो छे दीन ना रस्तानी छेली दशामा छे छेला स्टेज उपर छे जे मार्फतनो इस्थड़ छे अने आधारेली मंजिल सुधी मौमन बंदो हकीकी गनान अने नेक आमाल द्वारा पहुँची शके छे अत्वा एम के वुजो ये के सीधो रस्तो के जे मुसल्मानों तथा मौमिनों माटे ताबेदारी अने फर्मान बरदारी नोज रस्तो छे ते उपर इमान राखनार बंदो गनान अने अमाल ना वसीला थी पगत्ये पगत्ये आगण वधी शके छे ते एटले सुधी के तेनु बातिन नूरे मारफतना सिंचन थी संपूर्ण पणे प्रकाशित थै जाए अनुभव अने मारफत एज प्रमाने जारे कोई हकीकी मौमिन मारफतना मुकाम सुधी पहुँचे तो ते वक्ते ते बातिन नी आखोना अनुभवना परिणाम थी न फक्त पोतानी जातने हकीकतने ओड़खे छे पण तेनी साथे साथे पोताना परवर्दिगार ने पण ओड़खे छे जाहेरी रिते तो मारफत जोके एकज शब्द छे जेनों भाषा की या अर्थ थाए छे ओड़ख पण ते पोताना हकीकी अर्थ अने हिक्मतोंने लिदे एवी उच शक्ती शाड़ी अने एटली तेजस्वी भभकदार छे तेनी संपूर्ण अर्थ सबर शक्ती मां जगत अने ब्रहमांड नी सगड़ी हकीकतों अने मारफतों समाई जाए छे परन्तों अफ्सोस नी वाद छे के बहूज उच्छा लोको मारफत ना वर्तूड ने तेना अर्थ अने हेतु ने समझे छे जो के मारफत मा सगड़ूच छे नूर मारफत मारफत एक नूर ना समान छे अने आ एज आदी नूर छे के जिस सदहाकार थी मौजूद छे जेना घणा नामों छे जेमके नूर इलाही, नूर इकुरान, नूर इसलाम, नूर इनबुवत, नूर इमामत, नूर इमान, नूर इकान, नूर मौमिनीन वगेरे वड़ी तमें जरा विशार आने फिकर करीने जूँओ के नूर मारफत शू न थी ते तो सर्व काई छे, केम के ते अल्लाह तबारक वत आलानू नूर छे अने ते माटेज, ते सर्व व्यापक नूर छे जेना प्रकाश मां खुदा अने खुदाई भेद आरीफ उपर एडले खुदानी इबादत करनारा उपर जाहिल खाये छे आदी औने अनादी, अजल औने अबद, बन्ने नी हकीकतों ना जीवन्त औने साफ निशानों जराये वद गट विना सामे आवे छे लोह कलमनी ओडख प्राप्त थाई छे मलायकोंनी ओडख थई जाई छे काइनात सरजवाना भेद नी जानकारी तथा अगम द्रस्टी मड़े छे अंबिया तथा इमामों अलेहे मुस्सलाम ना मोजीजाओ तथा करामतोंनी अमली रिते जानकारी थाई छे वही जेवी उच्च थी उच्च तर हकीकत नो अनुभाव थाई छे जिबराईल मिकाईल असराफिल अन अजराईल अलेहे मुस्सलाम नी ओड़क मड़े छे कायामत के जे कुरान शरीफ नो सौथी छूपो विशे छे तेनो अमली अनुभाव थाई छे हदीस कुदसी मां खुदा तालाय फर्मावियों छे के ते एक छूपो खजानों छे तो रुहानियत नी मुसाफरीनी हकीकत नी आशोधना परीणा में खुदा अने खुदाई छूपाईलो खजानों मड़े छे के जेमा सर्व कई छे अने ते सिवाई कई न थी नूर इर्फान एटले नूर ना गनान नो प्रकाश न फक्त आरिफनी जिन्दगी उपरच पड़े छे पण ते आरिफ जीवता जीवत मौत अने आखरतनी दुन्यानी हकीकतों थी पण सीधे सीधो जानकार थई जाये छे रूह के जे खुदा तालानी महान नूरानी मखलूक छे अथो एम कहवू जो ये के रूह खुदाना नूरनू एक जीवन्त अने मौजीजा सभर प्रतिबिम छे तेनो विचित्र प्रकारनो अनुबव अने दिदार थाये छे रूहानियत नी दुनिया के जे आ दुनिया थी जुदी छे बातिन ना भेद खुला करी ने सामे आवे छे दोजक अने जन्नत नी शुपाहिली वातों ना परदा उपड़ी जाये छे अने बातिन नी नजरों थी तेना दरश्यों जुवा मा आवे छे खुदाना घुणो तथा तेना एक होवा बाबत खुदानी वहदानियत बाबत सम्पूर्ण विश्वास थे जाये छे मार्फतना प्रकाश मा ए जानुआ जो ये के मार्फत ए नूरानियत नी एक एवी जिवन्त कायनाच छे के तेना थी कोई वस्तू जुदी न थी एनी अंदर जे कई छे ते तेनी रूह छे बीजा शब्दों मा कहिए तो मार्फतना प्रकाश मा जोवा थी दरेक वस्तुनी रूह स्पष्ट थाई जाई छे अने संबोधन करवा लागे छे भले पची ते पत्थर नी जेम जीवगर नी अचेतन वस्तु केम न होई जेम के खुदानू फर्मान छे ते चामडियो जवाब आप छे के अमने एज अल्लाहे वाचाड करी दी थी छे के जेने दरेक वस्तुने वाचा आपी छे सोरा एकतालिस आयात एक्विस कुरान पाक नो आ हिकमत सबर इशारो मार्फत नी जे दुनिया तरख छे जेनी दरेक वस्तुमा रूह छे अने ते बोली शके छे मार्फत ना नूर ना प्रकाशमा द्रस्ती करवा थी जणाय चे के पत्धर माटी अने हवा जवा खनीज पदार थो के जे वरुद्धी नती पामी शक्ता तेमा पण रूह होई छे वनस्पतिनी रूह तो वरुद्धी पामवा नी शक्तियो थी सपस्ट चे जानवरोंने रूह होवा विशे तो कोई ने जरापन शंका न थी इंसानी रूह तो एक साफ हकीकत नी जेम सर्व विदित छे माटे मार्फत नी नजर मां कोई एवी वस्तू न थी के जेनी रूह न होए माटे एक हकीकत छे कि मार्फत नी प्राप्ती दर्म्यान सगडी वस्तू नी रूह थी मुलाकात अने वाच्चित थाए छे आने तेना परीणा में तेमनी ओडखान ना गुप्त भेदो उपर थी परदो उपाडी लेवा मा आवे छे आने तेनी हकीकतो स्पष्ट थाई जाए छे मज़कूर हकीकतो तथा तेने ओडखनार आरिफनी साक्षियों पवित्र कुरान मा पन मौजूद छे आमाटे फर्मावामा आवे छे के अने जो अमें तेमना उपर खरे खर फरिष्टा पन उपतारी देते अने तेमनी साथे मरण पामेलाओ वातो करते तथा सगड़ी वस्तो तेमनी सामे भेगी करिने लावते तो पन तेवो इमान लावनारा ना हता सोरा नमबर 6 आयात 112 जाहिरे रिते जोवाती एम जणाए छे के आ कुरानी आयात एक नमुना रूपी छे पन समझ नाराओज समझे छे के आ हिकमत सबर फर्मान फक्त नमुना नी हज सुधी मर्यादित न थी पन एक जिवन्त सत्य अने खरी हकीकत पन छे आ एक बहूज अजब गजब हकीकत छे चित्र विचित्र हकीकत छे के रूहानियत ना जगत्ती सिधे सिधो संबंध राखनारा लोकोंने न फक्त मरण पामेलाओनी रूहो फरिश्टाओ जिन्नातो वगेरे देखाए छे पन साथे साथे सगणा जीवन्त मनुश्यो अने बद्धी वस्तो नी रूहो साथे पन मुलाकातने वाच्चित्थाए छे अने ए संबंधेनी सवती महान हकीकत सवती महान बनाव नूर इलाहिनो दिदार छे मार्फत नी पहुँच जर ए सत्य ने लगबग दरेग्यान कबूल करी लिये छे के नूरानी दिदार अने खुदाना मेडाप द्वारा खुदानी पूर्ण मार्फत पूर्ण ओडखान प्राप्त थाई छे पची भले ते पवित्र दिदार के जे जलाल अने जमाल नी तजल्लिती भरपूर्छे ते खुदानो होए के खुदाना नूर्णो के जे तेनो खलीफा अने प्रतिनी दी छे अथवा मनुश्यनी पोतानी रूह मां ए महान शक्ती समाईली होए के समय आवता ते दरेक रिते अने सगणा प्रकारे दरेक स्वरूप मां पाक पवित्र खुदानी खिलाफत अने प्रतिनी दीत्व तथा नायब करेशे ुदानु दिदार बरहक छे जेमां मार्फत प्राप्त थाईशे जे रुहानियतना अनुभवनी सवथी मोटी साबीती अने सवथी उच हेतु छे शुँ आ सत्य परिष्थी थी जान्या छता कोई अमल वाडो एम समझी शके छे कि कोई जरूरी हकीकतो मार्फत वाडाओनी द्रस्टी थी सदाने माटे छुपाईली रहे छे आवो समझ वो कई रिते वाजबी होई शके छे जहरे कि अल्ला ताला नो मुबारक मिड़ाप अने तेनी मार्फत साबीत थे ली छे जो कि खुदावन दे बरहक सवथी बातिन अने बातिन थी पुण बातिन छे छता पुण ते सर्वोपरी बातिशा पुताना वहला बंदाओनी रुहानियत अने नुरानियत मा जाहेर अने शोभायमान थैने पुतानी ओडखाण नी अननंत संपती अरपण करे छे शुँ एवामा मार्फतनी द्रस्टी अने पहुँचती कोई वस्तू दूर रही शके छे जारे के सवथी छूपा खजानानों भेद खुली जाए छे अरथात खुदानी मार्फत प्राप्त थाए छे जारे के ते बरकत्वंत अने बुलंद सवथी महान उच अने अमाप छे सवथी मोटो भेद ए जानू जो ये के जगतना पालणहार ने मार्फतना सामे कोई पन वस्तूनू कई पन महत्व न थी सवथी मोटो भेद खुदानी हकी कर छे माटे एक दीनदार ने होश्यार मानवी सरवरताती एक कल्पना करी शके छे के भेदो माँ सवथी मोटो भेद अल्ला पोते छे अर्थात खुदानी मार्फतनी स्थीती गणीज मुश्केल वस्तू छे अने सवथी मुश्केल वस्तू खुदा तालानी एकता unity of God छे पन तेम छता जारे विश्वास करवा माँ आवे छे के खुदानी मार्फत प्राप्त थाये छे अने त्यनी एकतानी ओडखान थई जाये छे तो एवी स्थीती माँ शू कोई हुश्यार मानवी एवी कल्पना करी शके छे के आ सिवाय कईक भेद एवा पन छे के जेना सुधी मार्फत वाड़ावो नथी पहुँची शकता आवी कल्पना वाजबी नथी कारण के ए अल्लाह अक्वरना अर्थनी विरूद छे मतलब के खुदाज सौथी मोटो छे अने तेज सौथी वधीने अने दरेक वस्तु थी उपर छे आगड छे जेना खुलासोयम थयो के दरेक वस्तु खुदाई रहमतनी हद माँ बंधायली छे अने तेनी उपर तेनी रहमत उपर तेनू गनान छवायलू छे अने ते पोते स्वयम इलम उपर छवायलू छे ते बादशा छे आ खुलासा थकी एक तरफ तो खुदानी मार्फतनी महानता अने बुजुर्गी तथा मोटाई अने शरेष्टतानी संपूर्ण खात्री थाई जाई छे अने बिजी तरफ ए जान थाई जाई छे कि कोई वस्तु खुदावंदनी रहमत तथा इलम थी अलग न थी अने तेनु परिणाम चोकस पणे एज निकले छे के जे खुश नसीब मानवी ने खुदानी मार्फत प्राप्त थाई छे तेने सर्व काई मली जाई छे जेना कारणों अने हेतु आ मुझब जणावेला छे नमबर एक खुदा ताला हकी की बादशा छे ज्यारे ते कोईने प्रेम करे छे चाहे छे तो पोथानी ओडखाण करावे छे अने तेने पोथाना थी माहित गार बनावी ले छे पछी खुदावन तालानी मित्रताना परिणा में एवा बंदाने सर्व कई मली जाई छे नंबर बे, जेने खुदानी ओडखान, खुदानी मार्फत प्राप्त थाई छे, तो तेने ए मार्फत पोताना हेठ़ड खुदाई इलम लईने आवे छे, अने इलम दरेक वस्तूने लईने आवे छे, केमके आगर जणावी चुक्या छे, कि खुदानी खुदाई तथा मार्फत सगडी वस्तू थी वधीने छे, अने सगडी वस्तू इलम अने रह्मत हेटर छे, नमबर त्राण, जोके ए सत्य छे के खुदा दरेक प्रकारनी उप्पुमा थी अलग छे, दरेक प्रकारना द्रस्तान्त थी जुदो छे, ते छता, तेनी अतिशय रह्मत अने महर्बानी नो ए आग्रह हतो, ए मांगनी हती, कि खुदानी खुदाईनी कल्पनानी शरुवातने माटे, कईक सर्वमान्य द्रस्तान तो रजु करवामा आवे, माटे, ते खुदाई, पोतानी पवीत्र जात वीशे, किटलाई हिक्मत सभर अने अर्थ भरपूर द्रस्तान तो आपया, जे मां एक एवी सुंदर अने मन गमती उपुमा पन छे, कि जे सदाई थी पाक, पवीत्र खुदानी अनन्त रह्मतना सवती महान, दया, महरबानी, प्रेम ना प्रतिबिम अने प्रतिनिधी तरीक रही छे, अने ते एक रुपाड़ू खुदाये पुतानी पवीत्र जात्मी उपुमा एक अती महान कीमती मखफी खजाना थी आपी छे, चालो ए मानियों के जो खुदाताला माधफत वाड़ाओने मालिक अने मौला तथा आका अने बादशा तरीके नहीं, पण खजाना तरीके मड़ी जाए छे, तो तेमा गणूज ध्यान आपी ने विचारवू जोई है, के ए खुदानी किटली मूती महरबानी छे, के ते जे सवथी मोटू महरबान छे, ते पोताने अने पोतानी खुदावंदी नी सगड़ी कमालियत भरी खुबियोंने मारफतना परिणामना इनामी भंडार तरीके गणे छे, अने आरिफ ने अरपन करी दे छे, आ भेदने आथी वधू उगाडो नहीं करवो जोई है, केम के आ खुदाई रहमत अने महरबानी मा घणी विचीत्र हिक्मतों छुपाए ली छे, आरिते ए जणायू के नूरे मारफत सर्व कहीं छे, अतिशय जेवी एक्ता, अतरे एक एवी एक्तानों उल्लेख करवो फाइदा मन छे, जे असल मां एककज छे, एक्ता जी छे, पन जाहेर मां अतिशय वधू समझवा मां आवे छे, माटे तेने अतिशय ता जेवी एक्ता के वी जोई है, जेने उप्पुमां सूरज अने तेना अगणित प्रतिबिम छे, कारण के ते सगडा प्रतिबिम्बो नी साची एक्ता, असल स्वरूप सूरज मां सदाय थी मौजूर छे, अने सूरज ना रूप जेवी उप्पुमां जेमां अतिशय ता होवो, पेली सगडी साफ अने स्वच वस्थूओं मां छे, जेमां सूरज नू प्रतिबिम्ब नजरे पड़े छे, जेमके अरीसो, स्वच पाणी वगेरे, आज प्रमाणे, रूहों नू पन एक मूर उद्भव स्थान छे, जेने रूहानियत नी दुनियानों सूरज जथवा नूर कहवा मां आवे छे, जियां सगडी रूहों नी साची एकता छे, अने नानी रूहों मां नूर नी रूप जेवी उपवा समान अतिशय ता छे, अने जो आ विशय मां आपने एक सर्व मान्य वाद करवा इछी है, तो तेने अतिशय जेवी एकता पुन कही शकी है, जेने अर्थ एम थाए, कि असल नूर मां सदाने माटे, दरेक रूहों नी जे एकता कायम छे, ते व्यक्तियों अने मानसों मां काम चलावरी ते गणी वधारे, इटले के अतिशय ता ना रूपे जाहर छे, जेम के सूरज अने तेना प्रकाश नी किरणों, अर्थात, किरणों ना दर्म्यान एक तरफ साची एकता छे, अतिशय ता, नफसे वाहिदा, पवित्र कुरान मां हिकमत स्वरूपे नफसे वाहिदा नू उल्लेख आवेलों छे, आ नफसे वाहिदा, नफसे कुल्ली छे, जे सगडी रूहों नू मूर उद्बव उस्थान अने नूर अजल, आदी नूर नी हैसियत थी छे, के तमारू पेदा करवू अने तमारू पाचू उठाडी ने उभा करवू काईज न थी, किन्तु मात्र एक जीव ने पेदा करवा अने उठाडी ने उभा करवा समान छे, सोरा नंबर 31 आयाद 28, अर्थात, पेदा थैल रूहो असल मा नफसे कुल्ली नी साथे सादे पेदा थैल होई छे, माटे तेनी एकता एक जाननी एकता समान छे, कि जी सदाने माटे नफसे कुल्ली मा कायम छे, अथवा आ हकिकत ने एम समझ वी जो ये, कि आपना माती परत्येक नी एक दिव्यता, अर्थात रूहानी उच्छ हकिकत हजू पन, नफसे कुल्ली साथे एज रिते बंधाये ली छे, जे रिते के अजल मा हती, आ सिवाए आपनी एक उतरता दरज्जानी स्थीती पन छे, अर्थात नीचली अने थोडो समय रहनार आरजी जिन्दगी, कि जे आपना व्यक्तित्व उपर नीभर छे, जेनी उपमा सूरज ना प्रतिबिम्थी आपी शकाए, कि जे अरिसामा नधर पड़े छे, जे रे कोई मोमीर नी रुहानियत ना संबंद मा व्यक्तिगत कयामत आवी जाये छे, क्यारे ते पूरा ब्रहमांड नी रूहो, कि जे रजकनों सरूप में तेवां आवेली होई छे, तेनी साथे पोताने क्यारे क्यारे अच्यानक नफसे कुल्ली, एटले सर्वे रूहों नी रूहनी साथे जोडाये ली जुए छे, आ तो थयो व्यक्तिगत रूहानियत मां दर्रेकनी कयामत नो नमुनों, जे मां दर्रेक जण पोतानी जातने अच्यानक समान ताथी, पूरा भान सहित नफसे कुल्ली मां जीवन्त अनुभवशे, जेमके तेनों इशारों आगर उपर जणावेल आयात मां मौजूद छे, कुरान शरिफ मां सुरई हुजरात मां छे, के सिवाए तेना काईज नती के मोमिनों परस पर भाई भाई छे, सुरा नमबर ओगन पचास, आयात नमबर दस, अने एक हदीश मां आज अर्थनी समझण आपता फर्मावा माव्यू छे, के मोमिनों परस पर भाई भाई छे, अने अंबिया अलाहे मुझ सलाम एक जान समान छे, आरी ते एह हकिकत स्पश्थरी ते जणायावे छे, के इंसानियत, मानवता, जोके निचला स्थर उपर वेर विखेर थाई जाये छे, पण एकतानी नजरोये जवा महावे तो ते उपर अने तेथी पन उपर एकठी नजरे पड़े छे, अने नफसे कुल्ली नी उच्चता उपर तो ते आदी थी लेने अंत सुधी, अजल थी अबद सुधी एकज जान रूपे छे, आ सत्य अने ओडखाणने लिधे एक होवानी हकीकत, मौनोर्यालिजमने समझवा मां मोटी मदद मड़ी शके छे, मार्फत अने कुरान, आ विशय मां ए सवाल कोई न कोई प्रकारे जरूर उद्भवी शके छे, कि कुरान मां मार्फत ना विशे शूँ फर्मावा मां आव्यों छे, तो एनो जवाबे छे कि कुरानी शरीफ मां ठेक ठेकाणे, खास हिकमतनी भाषा मां खुदानी मार्फत न अल्लेख करवा मां आव्यों छे, जे माना थोड़ाक द्रस्टान तो आ मुझब रजु करवा मा आवे छे नमबर एक सुराई नूर मा फर्मावे लूँ छे कि खुदात आला आस्मानों अने जमिनों नूर छे सुराई चोविस आयात पांतरिस आनों इशारों सवती प्रतम अने सवती उच दरज्जा उपर एक एवा खुदाई प्रकाश तरख छे कि जे दर्स्टी धरावनारावने रुहानी गनान नूराने हिदायत अने खुदावंदी मारपत अरपन करे छे किमके जारे अल्लाह नूर छे तो तेनों अर्थ चोकस पणे गनान अने हिकमत धरावनार खुदानी जहुरात अने प्रकाशित थवा बाबत छे अने आरिफ एटले के खुदानी बंदगी करनार मुमिन ना अनूभव अने मारफत नी प्रापती विशे छे ए माटे के नूर नफक्त अंधारानों नाशकरी ने छुपाएली वस्तोवों ने जाहर करी देशे पन साथे साथे ते पोते पन जाहर थई जाये छे जेमके सूरज के जे एक तरफ अंधाराने खतम करी अने प्रकाश फिलावे छे अने आकाश अने धरती ने जाहर करी देशे तो बीजी तरफ ते पोते पन साथ जाहर अने उगाडों थई जाये छे माटे आ अर्थ संबंधे ए हकीकत सर्व मानिय छे के दिलनी द्रस्टी थी मार्फत वाड़ाओने खुदावन दी नूर ना प्रकाश नो अनू भाव थाई छे तो पछे आनू चोकस परिणाम ए आव्यू के कुराने हकीम मा ज्यां ज्यां नूर नो उल्लेक छे त्यां खुदानी मार्फत नी वाद पन छे नंबर बे कुराने पात सुरह 33 नी आयाद 45 ने 46 मा छे हे नभी नी संशय अमोय तने साक्षी आपनार अने खुश खबर देनार तथा डरावनार तरीके मोकल यो छे अने अल्हानी आगना थी लोकों ने तेनी तरफ बोलावनार तथा इमान अने हिदायत नो प्रकाश आपनार चिराग बनावी ने मोकल यो छे अहीं हजरत रसूल सलललाह अलेहिवा आलेहिवा सलम ने खुदाय नभी रसूल साक्षी देनार डरावनार खुदानी तरफ बोलावनार अने प्रकाशित दीवो बनावे ने मोकल याता माटे आप मानवन्त सललललाह अलेहिवा आलेहिवा सलम ना ए पवित्र नामों मां मार्फत ना अर्थो मोजूद छे नभी तेने कहे छे के जे खुदा तालाना तरफती खबर लावे छे अने हकीकत मां तेनु मूड तेनु पायो रुहानियत अने प्रकाशित नूर ना अनुभव उपर छे एज रिते रसूल ते छे जेने खुदाए पोतानी अतीशए निकट्ता अने नजदी की धी मुकल्य होई अने साक्षी आपना नो अर्थ छे ते मानस जेने असल बनाव अने स्थीतीनी हकीकत ने जोया होई अने जे ते मामला नो साक्षी होई अमा रहमत ना पैगंबर इटले नभी नी रुहानियत अने मार्फत नो खास उल्लेक छे के जो जन्नत अने खुदाई दीदार नो अनुभव न करयो होते तो हकीकत मा हजूर सल्लम साक्षी देनार न कहवाते अने न तो खुश खबरी देनार अने डरावनार होते केम के आ धरेक नामों नो प्रयोग रुहानी दुनियाना अनुभव पच्छीज योग्या छे अने खुदानी तरफ बुलावनार नो अर्थ खुदा थी मेडवनार नो छे ए वात मा केवी शंका होई शके के हुजूर सलललाहु अलेहीव आलेहीव सलम पोते अल्लाह थी मड़ेला हता ते थी तेवो पोते खुदाना हुकम थी बीजाओने पन साचा रस्ता ओपर चालीने खुदा थी मड़ी जवा माटे बुलाविया करता हता अने तेवो मानवन्त सलललाहु अलेहीव आलेहीव सलम खुदानी दावतनो आ महान काम नूरे मारफत थीज एनी सहाई थीज पूरू करी देता हता कारण कि तेवो पोते सललललाहु अलेहीव आलेहीव सलम नूरे हिदायतना प्रकाशित दीवानी हैसियत थी हता जेनों अर्थ ए थाई छे कि तेवों पोतेज नूरे मारफत हता तो आ द्रस्टान्त थकी स्पष्ट रिते ए जणाय छे कि कुराने हकीमनी हिकमत मां खुदानी मारफतनों उल्लेख मौजूद छे खास करीने ए आयतों मां जे संपूर्ण मान्वी एटले इंसाने कामिल अने उच गुणों धरावनार ना संबंधे छे नंबर त्राण कुराने पाक सुरा नंबर तेर आया तेतालिस सुरे राहाद नी आया तेतालिस मां फर्मावे लूँछे अने ए रसूल सलललाहु अलेहिवा आलेहिवा सलम काफर लोको जे लोको इमान न थी लाव्या तेओ कहे छे तु पैगंबर न थी कोई ना तरफ थी मुकलवामा आवेलो न थी पाण तू त्यों ने कहे के मारी अने तमारी वच्चे मारी रिसालत नी साक्षी आपनार एक तो अल्लाह पूरतो छे अने बीजो ते छे के जेनी पासे आस्मानी किताब कुरान नू संपूर्ण ग्नान छे तमें इच्छो तो कोई पन वस्तूनी तफसीर मां आ कुरानी आयाज संबंधे ए वात नी पुछ परच करी शको छो ज्यां केटलाक सुन्नी खात्री वाडा हवाला पन मड़ से के रिसालत ना कामनी आ आलिशान साक्षी मां खुदाना पच्छी जे संपूर्ण मानवीन उलेख करवा मां आवियो छे ते हजरत अमीरुल मौमिनीन अली अलही सलामत छे मां टे काफर कई पण कहे पण खुदान ताला अन्य अली इमाम मुबीन आ बनाव अन्य आ कार्य ना बे व्याजबी साक्षी छे कि आप हजरत सलालाहु अलेही वा आलेही वा सलम बरहक खरे खर रसूल छे हवे तमारे एक अकल्वन तरीके एक जरूर विचार वुजो ये कि हजरत अली अलाही सलाम नू अही साक्षी आपवानू शू प्रमान छे तमें चोकस ए निर्णाई उपर पहुँच्छो कि आ सवती उच्चितम प्रमान अल्लाह तबारक वताला एनी पवित्र साक्षी छे जेनों अर्थ ए थयो कि रिसालत ने कबूल करवा विशे जनाब मुर्तजा अली अलाही साक्षी पन खुदाई साक्षी नी जेम छटादार अने मजबूत छे अने आ साक्षी कालपनिक उपर छली अने मर्यादित प्रकार नी हर गिजन थी परन्तु सरासर नजरे जोयल अनुभव पर अवलम बिच्छे किमके गारे हीरा थी लईने शब मेराज नी दरेक रूहानी अजब अने विचीतर परिश्थी ती अने हकीकत नी जोया वगर हजूर अकरम अन्य रिसालत ना साक्षी बनी जवानों कोई अर्थ नती होतो जारे कि आप हजरत अलेहीव आलेहीव सलम नी नबूवत अने रिसालत रूह अने रूहानियत ना दरेक दरज्जा उपर रहे ली छे अने जारे कि आ अतीशे महान कारियनी साबीती ना माटे नो पहलो साक्षी जगत नो पालण हार परवर दिगार आलम पोते छे खुदावन ना आफ फर्मान कि जेनी अंदर अली अलेही सलम ना रिसालत ना साक्षी हुआ उपरांत एपन फर्मावेलू छे कि आप सललल्लाव अलेहीव अलेहीव सलम नी पासे आसमानी किताबनू गनान छे जो के आसमानी किताबनू गनान नफक्त कुराने शरीफना जाहर अने बातिन मां छे परंतु ते रू अने रुहानियतनी लोहे महफूज मां पन मौजूद छे के जे उम्मुल किताब एटले किताबनी माँ छे किमके गनानना वर्तूर मां किताब अने उम्मुल किताब बनने एकत छे तो आ हकीकतों ना आधारे एवात साफ रीते सामेहावे छे के बातिन अने रुहानियत नी कोई पन मंजिल मां नूरे विलायत नूरे नबूवत्ती अलग नोतू अनो अर्थ एछे के जारे पन नूरे नबूवते खुदानी तजल्ली ने जोयो तो नूरे विलायत ने पन जोयो आ खुदानी तजल्ली जोवाना गुण सिवाए कोई पन शक्स खुदानी साथे साथे महमद सलल्लाहु अलेहीव आलेहीव सलमने रिसालतना साक्षी धैजवाना दोरन उपर पूरो नथी उत्री शक्तो आ थकी ए अंदाजों थाई गयो कि कुराननी हिकमत मां कई रिते मार्फतनों उलेक करवा मां आवे छे मार्फत अने जन्नत जेमके पहला जन्नावा मां आव्यू छे कि ज्यां मार्फतना नूरना वसीला थी परवर्दिगारने ओड़की लेवा मां आवे छे त्यां मार्फत थी कोई वस्तु जुदी नती रही शक्ती केम के नूरे मार्फत दरेक वस्तू उपर छवाई ली छे अने दरेक वस्तू ने काबू करी चुके ली छे अने ए विशाड विस्तार मां जन्नत पण समाई ली छे अनु अर्थ ही थयो के सफड जिकर अने नूरानी इबादत ना परीणा में रू अने रुहानियत ना जे अनुभवो सामे आवे छे ते अनुभवो मां जन्नत पण छे जिमके खुदात अला फर्मावे छे अने तेमने एवा स्वर्ग मां दाखल करी देशे जेनी ओडख तेमने पहला थी आपी दीदी छे सुरा नंबर 47 आयाच छो आप अर्थी जन्नाई छे कि स्वर्ग नी ओडख दुनिया नी जिन्दगी मां ज थाई जवी जोई जे थी मरण पछी ते सदाने मांटे प्राप्त थाई शके अने अहीं कोईने जन्नतनी ओडख प्राप्त न थाई तो पछी आखरत मां तो अशक्य छे एज अर्थ मां खुदानू फर्मान छे कि अने जे मनुश्य दुनिया मां आंधुडो रेशे तो ते आखरत मां पण आंधुडो रेशे अने राहे रास्त थी घणे छेटे भटके लो रेशे सुरा नंबर सत्तर आयात बहुंतेर आफ फर्मान थकी आँखो थी जोवानी अने रुहानियत ना अनुभवनी महत्वता स्पष्ट पने जाहिर थाई जाये छे माटे मौमिन माटे जरूरी छे कि पोता ना इमामे जमान ना हुकम अने फर्मान साथे पोता ने बांधी राखे केमके खुदा ने तेना मानवन्त रसूल सलललाह अलेहीवा अलेहीवा सल्लम तरफ थी फक्त जमानानों इमामज आ उच्छ दरज्जा उपर नियुक्त थैल छे अने तेमनी ताबेदारी अने फर्मान बरदारी थकी इल्मुल यकीन एटलेके खात्री पुर्वकनू गणान अने नूर नी ओडखान राप्त थै जाए छे इल्मुल यकीन जो कोई मोमन दुनियवी जिन्दगेनी अंदरज दिलनी आखो थी रूह औने रुहानियतना स्वर्गनू अनुभव नथी वेडवी शकतो औने तेनी बातीनी आखो हजू नथी उगड़ी तो पन तेने निराशनी थवू जोए जो ते इमान अने इमामनी महबद माँ चोकश अने मजबूत छे एवी स्थीति माँ ते इल्मुल यकीन ती काम लेई ने आखरत अने स्वर्गनी हकीकतों नी कल्पना करी शके छे किमकि ज्यां दिलनी आँखो अने बातिन नो प्रकाश न होए त्यां यकिनना गनान नो प्रकाश आँखोंनो कामा पे छे जेना विशे कुराने करीम मा आड़िते फर्मावमा आवजू छे खबरदार जो तमें खात्री पुर्वक जानता होत तो हर्गिज गाफिल रहते नहीं चोकस पने तमें जहन्नम तो अवश्य निहार शो सुरा 102 आयात 5 अने छो खुदाना आ फर्मान मा खात्री विश्वासना ग्नानना वखान अने विस्तार करवा मा आवया छे अने तेनों स्पष्ट अर्थ ए छे कि जे नसीबदार मुमननी पासे इल्मोल यकिन होए तो ते न फक्त दोजक ने जोई शके छे परन्तु ते एना प्रकाश मा जन्नतना सत्यों ने पन जोई ने ओड़खी शके छे अने ए बधु मरी जवा पहला आज दुनिया मा संपूर्ण थै जवु जोई है जेती इल्मोल यकिन पछी एनुल यकिन नो दरज्जो प्राप्त थाए एनुल यकिन एनुल यकिन नो अर्थ छे विश्वास नी द्रस्टी जेनों हेतू छे दिलनी आँख अने बातिननी नजर मनुष्य एज बातिननी आँखो वड़े पोतानी रू औनी रुहानियतने जुए अने ओडखे छे रुहानी जगत औनी रुहानियतनी दरेक वस्तो नो अनुभव करी शके छे अने मारफत अहीं आज ठेकाने समपूर्ण थै जाए छे जो कोई मोमिन ने हजू ए मुकाम प्राप्त नती थै शक्यो तो जानी लियो कि तेना विश्वास ना गनानमा तेना इल्मोल यकीनमा नबड़ाई छे अथवा इबादत अने अभ्यास तथा हकीकी इश्ख मा अधूरा पणू छे माटे मुमिनों ने जरूरी छे के ति प्रमानिक्ता अने महब्बत नी साथे इमाम जमान नी संपूर्ण ताबेदारी करता करता जिकर औने इबादत तथा हकीकी गनान ने माटे मेहनत करे जे थी खुदा औने रसूल चलालाह अलेही वा आलेही वेसलम नो राजी पो मड़े औने तेना था कि इमाम तेनों हाथ पकड़ी लिए अने तेने नुवानी हिदायत मड़ती रहे जे ना था कि गनीज सहलाई थी इल्मुल यकीन अने अईनुल यकीन नो दरज्यो प्राप्त थाए